हेलो एवरीवन, आज है 28 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अदानी एंटरप्राइज के बारे में। देखिए एक हज़ार नौ सौ बाईस रुपये का शेयर है, अच्छी रफ्तार आई है, आज पौने चार परसेंट की बड़ी तेज़ी है और पिछले कुछ दिनों से अगर आप देखो तो ये धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ जा रहा है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि ऐसा नहीं है कि एक झटके में भाग गया है, यहाँ पर हर रोज़ पाँच छः सात आठ नौ दस परसेंट की तेज़ी गिरावट नहीं आई है, ये एक अच्छी बात है। धीरे धीरे करके ऊपर गया, बाद में थोड़ा बहुत करेक्शन भी दिखाया, अब वापस ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और एक महीने के सबसे हाईएस्ट लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अदानी एंटरप्राइज हम सब जानते हैं कि भैया अदानी ग्रुप की हालत ख़राब हो गई थी जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, लेकिन अब धीरे धीरे सुधार आता नज़र आ रहा है, एक सपोर्ट बनता नज़र आ रहा है यहाँ पर अठारह सौ रुपये के आसपास, और अभी ये उसको ब्रीच करने की कोशिश कर रहा है। इससे पहले दो हज़ार रुपये तक गया था, वहाँ से करेक्शन आया था, इस बार वापस धीरे धीरे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि दो हज़ार रुपये का जो लेवल है, जो कहते हैं कि रेजिस्टेंस है, उसको ये तोड़ पाता है कि नहीं। तो वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अदानी ग्रुप फिर से एक बार अच्छी रफ्तार दिखाता नजर आ रहा है। अदानी एंटरप्राइज में आज तेज़ी थी तकरीबन चार परसेंट की। अदानी पावर ने तो पाँच परसेंट की अपर सर्किट लगा दी थी। अदानी विल्मर भी तकरीबन ढाई परसेंट की तेज़ी पर है। गैस भी तकरीबन तीन परसेंट की तेज़ी पर है। ग्रीन में भी चार परसेंट की तेज़ी है। पोर्ट में भी तीन परसेंट की तेज़ी है। अंबुजा में भी दो परसेंट की तेज़ी और बाकी कंपनियों में भी तेज़ी ही है। तो अच्छी खासी रफ्तार दिखा रहे हैं। और हालांकि बाजार भी आज अच्छे मूड में था, सेंसेक्स में भी काफ़ी बड़ी रफ्तार हमें देखने को मिली। अदानी एंटरप्राइज अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूँ तो दो बार ऐसा हुआ है कि एक झटके में दो हज़ार तक गया, वापस गिरकर बारह सौ के करीब पहुंचा, वापस एक झटके में दो हज़ार पे गया, वापस गिरा ये, लेकिन अभी एटलीस्ट सपोर्ट बना है जो कि बहुत अच्छी बात है। और अब जो पुरानी जो न्यूज़ की चर्चा थी हिंडनबर्ग वाली, वो अब धीरे धीरे ख़त्म होती नज़र आ रही है। और जो डेट की बात हो रही थी वो भी जो मैच्योरिटी है वो भी कुछ डेट की काफ़ी टाइम बाद में है और कंपनी ऑलरेडी कुछ प्री पेमेंट्स कर चुकी है जो कि सही है। यहाँ पर एक चीज़ हम कहते थे कि अदानी भैया महंगा है, डेफिनेटली अभी भी देखो ऐसा नहीं है कि अदानी एंटरप्राइज कोई सस्ते वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है। एक सौ पंद्रह का इसका पी रेशो है, सेक्टर पी पचास का है, ठीक है, तो सस्ता तो नहीं है ये, लेकिन फिर भी ये ढाई सौ के आसपास भी था ये और लंबे समय तक रहा। अगर हिंडनबर्ग रिपोर्ट ना ही होती तो अभी भी अदानी ग्रुप के शेयर्स भैया अच्छी तरीके से ट्रेड कर रहे होते। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी कंपनियां अच्छी है, कुछ कुछ कंपनी अच्छी है यहाँ पर, ठीक है, जैसे कि अदानी गैस हो गया, ग्रीन हो गया, ट्रांसमिशन हो गया, उसको तो मैं हाथ भी नहीं लगाऊंगा। लेकिन अदानी एंटरप्राइज है, अदानी विल्मर है, अंबुजा है, पावर है, यहाँ पर अगर करेक्शन आते हैं तो मौके बनेंगे।
जहां तक एंटरप्राइज की बात है, मैंने पहले भी कहा था कि हाँ अभी खरीदारी के मौके बनेंगे सत्रह सौ रुपये के आसपास। इवन एक सप, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मुझे लगता है कि चौदह सौ पंद्रह सौ के आसपास होगा, क्योंकि जीक्यूजी पार्टनर्स ने इसी प्राइस के आसपास खरीदारी करी थी एक हज़ार चार सौ दस रुपये के आसपास ये जो बाइंग थी वो जीक्यूजी पार्टनर्स की थी। तो मैंने कहा था कि वो एक सपोर्ट के तौर पर वो प्राइस काम करेगा और लेवल बन रहा है यहाँ पर सत्रह सौ अठारह सौ का। तो मुझे लगता है कि अब वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है सत्रह सौ से अठारह सौ रुपये के आसपास और वहाँ से बाइंग लौट रही है। और जो लोग शायद मिस कर रहे होंगे वो मुझे लगता है कि अब डेफिनेटली इस रेंज पे ध्यान देंगे ज़रूर। एंटरप्राइज की अगर जहाँ तक अगर हम बात करने जाए तो वॉल्यूम आज साठ लाख से भी ज़्यादा के देखने को मिले, जो कि अच्छी बात है। इतना ही नहीं, अगर कंपनी में देखने की कोशिश करें तो चौबीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ according to money control user. Seventy five percent लोग कह रहे हैं खरीदो, वन परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स पर भी नज़र बनी रहेगी। नतीजे आने वाले हैं, अगले हफ्ते रिजल्ट्स हैं इनके, चार मई को इनके रिजल्ट्स भी है और डिविडेंड के भी अनाउंसमेंट करेगा। हालांकि डिविडेंड कोई उतना बड़ा नहीं पे करता है, साल में एक रुपये का पे करता है ये, तो कोई अच्छा नहीं है, बहुत ही ख़राब डिविडेंड मैं कहूँगा इसको। और जहाँ तक बात है कंपनी के रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़े दो हज़ार बाईस में, उससे पहले कुछ खास नहीं थे, लेकिन शेयर प्राइस उससे उससे पहले ही बढ़ गई थी, ठीक है, तो ये कंसर्न था ज़रूर। प्रॉफिट अगर आप देखो यहाँ पर तो गिर रहे हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखा जाए तो धीरे धीरे ही सही, लेकिन रफ्तार पकड़ती नजर आई है। देखिए रेवेन्यू में बहुत बड़ी गिरावट आई है, इवन प्रॉफिट में भी अगर आप देखोगे तो तेज़ी आई है, लेकिन रेवेन्यू में बहुत बड़ी गिरावट आई है। आप देखिए जो चालीस हज़ार आठ सौ करोड़ का प्रॉफिट था वो गिर के थर्टी एट थाउजेंड करोड़ पे गया, उसके बाद छब्बीस हज़ार, तो बहुत कम था दिसंबर में तो। और बात करें इनके प्रॉफिट्स की, तो हालांकि प्रॉफिट आठ सौ करोड़ का था दिसंबर में, मतलब मार्जिन में इंप्रूवमेंट हुई है या फिर कोई एक वन टाइम सेटलमेंट यहाँ पर हुआ होगा जिससे पैसा आया होगा यहाँ पर। और जहाँ तक बात करें तो पिछले कुछ क्वार्टर्स में प्रॉफिट बढ़े ज़रूर है और एक्सपेक्टेशन अब बढ़ चुकी है कि कैसे नतीजे आएंगे। चार मई को जब रिजल्ट्स आएंगे तो वो बहुत बड़ा दिन होगा इनके लिए, क्योंकि जाहिर सी बात है एक्सपेक्टेड ज़रूर है यहाँ से कि प्रॉफिट आठ सौ करोड़ से ज़्यादा का होना चाहिए और रेवेन्यू भी इनका ठीक ठाक होना चाहिए, तीस बत्तीस करोड़ का तो मिनिमम होना चाहिए, तीस बत्तीस हज़ार करोड़ का होना चाहिए मिनिमम। तो तो एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है और अभी उसको फुलफिल भी करना पड़ेगा इनको। ऐसा नहीं कि आ, मतलब रिजल्ट्स ख़राब आएंगे तो भले ही इम्पैक्ट पड़ेगा ज़रूर। जो जो तेज़ी की तरफ जा रहा है ना पिछले कुछ हफ्तों में, ये वापस नीचे की तरफ भी आता नजर आ जाएगा अगर रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए इसके तो। एंटरप्राइज के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक सौ पंद्रह का इसका पी रेशो, सेक्टर भी पचास का है, महंगा है ये। और अगर रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए तो ये हाई वैल्यूएशन है उसको एंजॉय नहीं कर पाएगा। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है, जीरो। होल्डिंग के बारे में भी अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास sixty nine point twenty three percent की होल्डिंग है, जो पहले seventy two point sixty three percent हुआ करती थी।
तो प्रमोटर ने बड़ी क्वांटिटी यहाँ पर बेची है और बेचने से सिंपल मतलब है भैया जीक्यूजी पार्टनर्स आए थे जि, जिन, जिन्होंने बड़ी क्वांटिटी में खरीदारी करी थी यहाँ पर, तो बड़ी क्वांटिटी कह सकते हैं कि यहीं पर हुई है। और म्यूचुअल फंड्स ने हालांकि बिकवाली करी है, प्रमोटर ने भी बेचा, म्यूचुअल फंड्स ने भी बेचा। 1.19% की होल्डिंग 0.87 पर आ गई। जहाँ तक दिसंबर अगर हम डोमेस्टिक की बात करें तो 4.26% की होल्डिंग 4.28 पर आ गई, मतलब ऑलमोस्ट वहीं पर है। लेकिन खरीदारी किसने करी? एफ आईल्स ने करी। यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने बेच दिया, डोमेस्टिक ने कुछ भी नहीं किया, प्रमोटर ने भी बेचा, एफ आईल्स ने खरीदा। यहाँ पर 15.39% की एफ आईल्स की होल्डिंग 17.75। अगेन देखो यार, एफ आईल्स कंट्रोवर्सी का मुद्दा है हाल फिलहाल में अदानी ग्रुप में। एलिगेशंस यही तो लग रहे हैं इनके ऊपर कि भैया प्रमोटर के पास बड़ी क्वांटिटी है, एफ I से बड़ी क्वांटिटी खरीदवाते हैं मॉरिशस बेस्ड एफ I से, जिसकी इन्हीं की शेल कंपनियां हैं, ऐसे एलिगेशंस लगे हैं। अभी भी कुछ प्रूफ नहीं हो पाया है और अभी भी भैया रिपोर्ट जो है वो अभी तक कोई सबमिट ऐसी कुछ हुई, ऐसी कोई बड़ी रिपोर्ट्स आई नहीं है। देखते हैं जब आएगी तो बात करेंगे उसके बारे में। लेकिन यहाँ पर जो बाइंग देखने को मिली है वो रिटेल इन्वेस्टर्स ने ज़्यादा खरीदारी करी है। 1.86% की जो होल्डिंग थी पहले वो बढ़ गई यहाँ पर 3.41, तो एक बहुत बड़ी क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर खरीदी है। अदर पार्टीज की 4.67% की होल्डिंग 4.45, मतलब उतनी ही रही, लेकिन रिटेल ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है। देखा जाए तो एफ आईल्स और रिटेल ने खरीदारी करी है, बाकी सब ने यहाँ पर बिकवाली करी है, डोमेस्टिक ने कुछ भी नहीं किया यहाँ पर, ये आप कह सकते हो। Adani Enterprises देखो कंपनी अच्छी ज़रूर है और मैं कहता हूँ कि काफ़ी वेल कनेक्टेड है। कई सारे प्रोजेक्ट इनको पिछले कुछ सालों में मिले हैं, अभी भी मिल रहे हैं, आगे भी मिलते रहेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनको पता है कि मार्केट में हो क्या रहा है, सरकार कौन सी स्कीम में पैसा खर्च कर रही है, और वहाँ पे भैया अपनी कंपनी से एक सब्सिडी कंपनी बना देते हैं और काम काज शुरू कर देते हैं और बड़ा पैसा छापते हैं ये लोग। और जो भी पैसा ये लोग करते हैं, मतलब जो भी नया बिजनेस शुरू करते हैं वो खुद के पैसों से नहीं करते, वो भैया लोन लेते हैं, लोन लेकर बिजनेस शुरू करते हैं, कमाते हैं, चुकाते हैं। तो ये वाला हिसाब किताब है इनका। और काफ़ी बड़ा डेट डेफिनेटली लेके रखा है, भले ही कह रहे हैं कि कुछ डेट चुकाया है, लेकिन अगर हम देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं शेयर्स थोड़े बहुत गिरवी रखे हैं या फिर शेयर्स बेच कर हुआ है ये। तो मैं इतना कहूँगा अभी के लिए कि अदानी एंटरप्राइज कंपनी अच्छी ज़रूर है, लेकिन इनके 4 तारीख के नतीजे के ऊपर नज़र होनी चाहिए। एक्सपेक्टेशन अच्छी ही है कि रिजल्ट्स बेहतर आएंगे इनके, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि खरीदारी करिए तो बनी रहिए। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मैं वेट करूँगा 2000 रुपये के लेवल के ब्रीच होने का, जब तक वो नहीं होता है मैं इंतज़ार करूँगा। और अगर गिरता है ये नीचे की तरफ तो मैं 1700 रुपये के आसपास का जो लेवल है वो मुझे अट्रैक्टिव लगता है बाइंग करने के लिहाज से, तो वहाँ पर नज़र आपकी होनी चाहिए। उसके अलावा अदानी विल्मर भी मुझे पसंद है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि 350 से 400 के बीच में मिले डेफिनेटली अदानी विल्मर में खरीदारी के मौके बनेंगे ज़रूर, लेकिन आपका जो आउटलुक है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं होना चाहिए।
अदानी पोर्ट मुझे पसंद है, लेकिन मैं अभी इस रेंज को अवॉइड करूंगा क्योंकि ऑलरेडी ये उस रेंज पर है जहां से को मतलब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद ये गिरा था, तो ये ऑलमोस्ट रिकवर हो चुका है। तो यहाँ से पोटेंशियल थोड़ा सा कम नज़र आता है मुझे, लेकिन पोर्ट अभी नहीं, लेकिन जब बहुत नीचे गिरेगा दोबारा से तब डेफिनेटली मौके ढूंढने चाहिए। पावर मैं अभी के लिए अवॉइड करूँगा क्योंकि 224 भले ही एक मतलब कह सकते कि जिस रेंज से गिरा है उससे तो कम ही है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से अदानी पावर मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं है हाल फिलहाल इस रेंज के आसपास। अगर गिरेगा तो डेफिनेटली खरीदारी के मौके होंगे, लेकिन 225 थोड़ा सा महंगा लग रहा है। ये अदानी गैस हो गया, ग्रीन हो गया, उसको मैं अभी के लिए अवॉइड करूंगा। अंबुजा की जहां तक बात करें, एक बड़ी अनाउंसमेंट भी हुई थी कि बड़ा डेट चुकाया है इन्होंने, और अभी के लिए फिर भी मैं अंबुजा को अवॉइड करूंगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर भी करेक्शन बनने के चांसेस होंगे सीमेंट सेक्टर में, तो अभी के लिए अवॉइड है ये। लेकिन एंटरप्राइज पे नज़र होनी चाहिए आपकी, अगर 1700 के आसपास मिलता है तो, और नतीजे कैसे आते हैं उसके ऊपर भी नज़र होनी चाहिए क्योंकि भैया बहुत जल्दी इनके रिजल्ट्स आने वाले हैं, बहुत कुछ पिक्चर उससे क्लियर भी होती नज़र आ जाएगी। बाकी मर्जी आपके, वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा। पसंद आए तो लाइक कर, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Adani Enterprises के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.